Haphazard change and social change, social transformation. तो as the topic reflects that we are going to discuss कि किस तरह एक हैपहैजर्ड मीन अनप्लान्ड जो चेंज होती है वो किस तरह सोसाइटी के इंटरेक्शन, सोसाइटी के जो इंस्टीट्यूशन है उनको किस तरह इंपैक्ट करती है। So basically haphazard change is marked by lack of plan, lack of order and lack of direction. यानी हैपहैजर्ड चेंज उस चेंज को कहेंगे जो जो ना तो इंटेंडेड होती है, ना वो प्लान्ड होती है, ना वो वेल थॉट आउट होती है, ना उसमें कोई सोशल ऑर्डर होता है और वो डायरेक्शन लेस भी चेंज होती है। यानी ये वो बुनियादी तौर पे करेक्टरिस्टिक्स हैं कि जब चेंज तो आ रही है लेकिन वो प्लान नहीं है, वो किसी ऑर्डर लेसनेस का शिकार है और उसकी डायरेक्शन भी मुतय्यन नहीं है। और ये जो चेंज है haphazard, it is characterized by the lack of order or planning, by irregularity. यानी इरेगुलरिटी इरेगुलर भी होगी, अनप्लान्ड भी होगी और इसमें रैंडमनेस का भी कॉन्सेप्ट होगा कि ये एट रैंडम भी हो सकती है, अब्रप्ट भी हो सकती है, सडन भी हो सकती है, यो वो जो चेंज है तो उसको कहते हैं कि ये हैपहैजर्ड चेंज है। और ये ये जो चेंज है इसके पीछे अगर हम इसको डिटरमिन करें तो ये डिपेंड करता है कि वहां पे किस तरह की अपॉर्चुनिटीज हैं, किस तरह के हालात हैं, किस तरह के चांस हैं। लेकिन ये haphazard change it is always aimless change. Aimless change से मुराद है कि इसका कोई बुनियादी और जिसको प्राइमरी कह लें वो फोकस, ऑब्जेक्टिव, गोल, मिशन, कोई इस तरह की करेक्टरिस्टिक नहीं होती। अब हम बात करते हैं कि टाइप्स की, कि कौन सी वो टाइप्स हैं जिनसे एक सोसाइटी के अंदर जो चेंज आती है वो हैपहैजर्ड काइंड ऑफ चेंज होती है, जो प्लान नहीं होती और वेल ऑर्डर्ड नहीं होती। तो नंबर वन है that is flood. अब पाकिस्तान के तलबा बेहतर जानते हैं कि मुख्तलिफ पाकिस्तान के एरियाज जो हैं वो फ्लड इफेक्टेड एरियाज कहलाते हैं और इसमें नॉर्थ आप पाकिस्तान की मिसाल ले लें, आप साउथ पंजाब की मिसाल ले लें, यानी इंडस रिवर जो जहां से गुजरता है वहां पे हमेशा जो गर्मियों में फ्लड का जो है वो चांस रहता है। और उसके नतीजे में क्या होता है कि जो सोशल इंस्टीट्यूशन है, खास तौर पे लोगों के घर, माल, मवेशी, फसलें और फिर सोशल इंटरेक्शन आपस के अंदर और फिर वहां पे उसके नतीजे में होने वाले बेशुमार तरह के क्राइम जो हैं वो फ्लड के साथ जुड़े हुए होते हैं और लोगों की इतना ज्यादा बाज़ औक़ात जानी माली नुकसान होता है कि वो अनबियरेबल होता है और बाज़ औक़ात तो उनका मदावा करना मुश्किल होता है। इसके बाद है ड्राउट। ड्राउट का मतलब होता है कहत साली, यानी यहां पे कहीं कहत पड़ जाए किसी हवाले से। अब कहत की बेशुमार अकसाम है कि कहत किस तरह से आता है, उसकी क्या वजूहात होती है। लेकिन कहत की वजह से, वो क्लाइमेट चेंज की वजह से हो या और उसकी वजूहात हो, तो ख़ास तौर पे हमने देखा कि चोलिस्तान में, पाकिस्तान की अगर मिसाल लें तो वहाँ पे जब कहत पड़ता है तो वहाँ पे उनके माल मवेशी ख़ास तौर पे और लोगों के लिए बेशुमार किस्म की जो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जिसके नतीजे में उनकी रवायात भी, उनके बाज़ जो डिसलोकेशन उनको होना पड़ती है जो पॉपुलेशन है। फिर से अर्थक्वेक, हमने देखा कि पाकिस्तान में भी 2004 में जो जलजला आया उसको भी हमने देखा। इससे पहले ऑल ओवर द वर्ल्ड भी यहाँ पे भी जलजले ज्यादा आते हैं तो वहां पे उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, डिसरप्शन हो जाती है लाइफ में मुख्तलिफ तरह की। और अर्थक्वेक खास तौर पे लोगों के फाइनेंशियल यानी इकोनॉमिक रिसोर्सेज को डैमेज करते हैं, लोगों की फैमिली सिस्टम को करते हैं, इवन एजुकेशन और इस तरह की जो इसके नतीजे में होने वाला, अर्थक्वेक के नतीजे में होने वाला माइग्रेशन करना पड़ती है लोगों को, बाज़ औक़ात परमानेंटली लोगों को माइग्रेट होना पड़ता है अर्थक्वेक की वजह से। फिर हेल्थ इश्यूज हैं कि यहाँ पे भी अर्थ आए, ड्राउट हो या फ्लड हो, हैपहैजर्ड कोई चीज हो जाए तो उसमें बहुत सारी बीमारियां, खासतौर पे मलेरिया है और बहुत सारी जिसको आप वबाई अमराज कहते हैं, वो फैलने का खतरा होता है। इसके बाद हम आते हैं अब कॉन्सिक्वेंसेस, ये जो चेंज इस तरह की होती है उसकी क्या कॉन्सिक्वेंसेस। तो number one, that is inadequate consideration, यानी जब हम हैपहैजर्ड चेंज की बात करते हैं तो वहां पे एडिक्वेटली उसकी कंसिडरेशन, उसके ऊपर थॉट नहीं दिया जाता और उसके ऊपर सडनली और एडिक्वेटली और इफेक्टिवली एफिशिएंटली उसको इस तरह नहीं होता। इस वजह से उसके नतीजे में होने वाले नुकसान जो है वो ज्यादा होते हैं। फिर पोल्यूशन जो है, यानी पोल्यूटेंट जो एजेंट हैं पोल्यूशन के, वो बहुत बड़ा एक हैपहैजर्ड चेंज जहां पे भी आया तो उसके नतीजे में होती है। ओवर पॉपुलेशन भी एक बहुत बड़ी जो है हैपहैजर्ड चेंज का जो है वो वजह बनती है। यानी यहाँ पे भी किसी रीजन में या किसी इलाके में या किसी कंट्री में जब बहुत ज्यादा पॉपुलेशन का रेट बढ़ता है तो तब भी उनकी जो चेंज है वो उतनी well planned, well thought out, organized नहीं रहती, बल्कि वो haphazard kind of things going to happen in in that specific region और कंट्री। इसके बाद माइग्रेशन है।
ये भी बहुत एक अहम हैपहैज़र्ड चेंज, बहुत ज़्यादा बाज़ औक़ात एक जब लोग डिस्प्लेस होते हैं, छोड़ते हैं अपना इलाका, नए में जाते हैं, तो वहां पे भी जो पॉपुलेशन होती है वो बेशक सीजनल माइग्रेशन हो तो वहां पे भी लोगों की जिंदगियां इज्तिमाई भी और इनफरादी लेवल पे भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है। और वहां पे अभी हम अगर पाकिस्तान में जो टूरिस्ट स्पॉट है उनकी बात करें ख़ास तौर पे, तो जो लोकल आबादीज हैं वो बहुत ज़्यादा इस पे ह्यू एंड क्राई उठाते हैं कि जी हमारे इलाकों में जब लोग टूरिज्म की मदद की वजह से आते हैं तो हमारी पोल्यूशन भी फैलती है, हमारी जो ख़ानदानी इनफरादी खानगी जो ज़िंदगी हैं उनके लिए भी बेशुमार तरह के मसाइल पैदा होते हैं। फिर social structure of the society जो है उसमें भी असरात होते हैं कि जब हैपहैज़र्ड चेंज होगी तो सोशल इंटरेक्शन लोगों का आपस में वो भी इससे इफेक्ट होता है। ख़ास तौर पे अगर हम मटेरियल चेंज की बात करें तो जब माइग्रेशन हो या ड्राउट आ जाए या वार आ जाए, सिविल वार आ जाए या कोई इस तरह, तो उसमें फिर क्या होता है कि लोगों की जिंदगियां मटेरियल फॉर्म में भी और मेंटल और साइकोलॉजिकल तरह के इफेक्ट भी होता है। डिस्प्लेसमेंट एक बहुत बड़ी वजह है और इसके साथ फिर अडेप्टेबिलिटी जुड़ी हुई है कि लोगों की एबिलिटी के वो नए सिरे से चीज़ों को करें, नए हिसाब से वो आगे बढ़े और अकॉर्डिंग टू दी सिचुएशन वो अडेप्ट करें अपने आप को, उसमें भी मुश्किलात होती हैं जब कोई चीज़ हैपहैज़र्ड होती है, क्योंकि प्लानिंग के बगैर हो रही होती है इसलिए वो ज़्यादा कास्ट उसकी बढ़ जाती है।